तो रिसेंटली मैंने अपने Redmi K20 Pro के उपर कुछ प्राब्लेम्स नोटिस की और जब मैंने इसके रिगार्डिंग थोड़ा बहुत रिसर्च की कि क्या ये जो प्राब्लेम है सिर्फ मेरे ही स्मार्टफू में है या फिर और भी बाकि सारे Xiaomi Redmi Poco की फोन्स में भी है तो जब मैं मुझे मालूम पढ़ा कि नहीं ये प्राब्लेम सिर्फ एक लौता Redmi K20 Pro का है नहीं बल्कि और भी काफी सारे फोन में सेम प्राब्लेम्स हम में देखने को मिलता है इन फैक्ट अगर में आप शौमी के अलबाब बाकि सारे ब्रैंड्स की बात करो तो उन सारे फोन में भी आ बात करेंगे और आई होब कि आप लोगों ने भी यह सेम प्राब्लेम सेम चीजे आप लोगों ने भी एक बार ने बार महिसूस किया होगा तो टो जो सबसे पहला प्राब्लेम हैं लोके सिर्ट automatically on हो जाना आप में से काफी सारे यूजर्स ने यह चीज़ एक बार ने बार नहीं भी करते हैं तब भी वो कभी कबर on हो जाता है कभी कबर automatically off भी हो जाता है तो इसके पीछे जो में डीजन है वो है Android 11 अभी मैं आप लोगो करता हूं Android 11 की पीछे यह रिजन क्यों है सबसे पहले तो जब Android 11 की अगर मैं पहले एंड्रोइड वर्जिंस की बात करूं चाहें Android 10 हो गया 9 हो गया 8 हो गया तो अगर आप सपोज कोई भी ऐसा अप्लिकेशन यूज कर रहे हो जिसमें लोकेशन का पर्मिशन पूछ रहा था तो अगर अपने एक बार लोकेशन दे दी और उसके बाद चाहें आप उस एप्लिकेशन से बाहर भी आ जाओ उस एप्लिकेशन से जो की प्राइवी सिक रिलेटेड है वह काफी जदा इंप्रूब हमें देखने को मिला Android 11 की उपर और इसके बाद से क्या हुआ अगर कोई ऐसा अप्लिकेशन है जिसमें आपका लोकेशन का पर्मिशन मांग रहा है तो उस एप्लिकेशन को ओपन करते ही आप लोग को यह आपके बाद अगर इस एप्लिकेशन को आप फिर से ओपन करोगी तब आपको दुबारा से यह चीज़ पूछा जाएगा या फिर डिडाय मतलब अगर आप लोकेशन का पर्मिशन नहीं देना चाहती हूं तो अगर आपने कोई ऐसा एप्लिकेशन ओपन किया और अगर का पारमिशन तो काफी सारे ऐसे आप्लिकेशन से जो अटोमेटिकली बेग्गरॉंट में रान होता है सपोस्व अगर मैं अपने अपने रैंसे निकाल दिया हो लेकिन अगर वार्टिकेशन आता है तो बापस से वह बाच्प में एक्टीवेट हो जाता है जिसके विजह से फिर से वो जो लॉकेस्ट न का मार्मिसन वो अटोमेटेकलि जबता है कि उसटेम प्ऒी लगता है कि अभी कि में नहीं करता है कि आपने ऑपने उसका परमिसन दे के रख अत् Weise में जैंकि जिसके वजे से बहुत है और आफ हो जाता है अब अगर मैं दूसरी भाट करो जो कि है हॉट्सपोर और होट्सपोर भी आप लोगों ने देखा होगा कि कभी कबर आन हो जाता है या फिर वह अपने देखा होगा कि या फिर वाइफाइ ऊटमेटिकली अव गया तो इसके पीछी भी सिम्पल सा यही रिजन है अगर आपने कोई सेयरिंग अप्लिकेशन ओपन की अगर आपने किसी दोस्तों के साथ फ्रेंड के साथ या फिर किसी दूसरे स्मार्टफोन के साथ कुछ भी डीटा बगरा सेयर किया होगा और डिरेक्ली अगर आप उस अप्लिकेशन से एक्जिट ना करके रैम से अगर आपने उस अप्लिकेशन को क्लियर कर दिया तब आप लोगों को इस तरीके का प्रॉबलम देखने को मिल सकता है जो कि मैंने भी से प्रॉबलम नोटिस की तो में भी आपका जो वाइफाई है वो ना काम करें ना आपका ओफ हो जैसे कि मेरे यहां पर इस केस में हुआ था और काफी बार भी हो चुका है इस तरीके का सेम प्रॉबलम इसका सुलिशन सिंप्ल सा यही है कि आपको अपने स्मार्टफोन को एक लोकेशन का परमिशन एनेबल किया है तो उसे आप आफ करकर रहो ताकि वापस अगर वो अप्लिकेशन एक्टिवेट भी हो जाए तब भी आपका जो लोकेशन है वो आफ रहे और इसके अलावा अगर आपने कोई दूसरे प्रॉबलम फेस कर रहे हो तब नीचे मुझे आ है तो वीडियो को लाइक करो शेयर करो कोई भी अगर और सवाल है तो नीचे मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हूँ और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल एक नोटिकेशन को प्रेस करना मत भूल करो लिगा